असगर खान साहब, ये बताइए कि जब हमारा संविधान कहता है कि हम सब बराबर हैं, ना तो पुरुष महिला में किसी भी तरह का कोई फर्क नहीं है, तो फिर यूनिफॉर्म सिविल कोड भी तो उसी दिशा में बढ़ाए हुए कदम होगा ना कि सबके लिए सब कुछ बराबर है, तो फिर दिक्कत कहां आती है, प्रॉब्लम कहां है?
जी। देखिए, जो कॉन्स्टिट्यूशन का प्रिएम्बल है उसमें सबसे पहले ये बात शामिल है कि सेकुलरिज्म, डेमोक्रेसी, तमाम चीज़ें उसमें पहले से शामिल हैं। जहाँ तक सवाल मजहबी बात का है, अलग से आर्टिकल 25, 26, 27 सब कुछ बिल्कुल डिस्क्राइब कर दिया है। ये कैसा होना चाहिए, आ, अपने किस मज़हब को आप, अब पूरी आज़ादी है आपको और किसी भी मज़हब को अपनाने की, तमाम मज़हब की आप इज़्ज़त करें, मजम्मत ना करें। ये तमाम चीज़ें, सब चीज़ें पहले से कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद हैं। और मुझे अजीब बात लगती है कि आप उसको अपने जो हमारे बड़ों ने जो कॉन्स्टिट्यूशन हमें दिया और इतनी लंबी चौड़ी बहस के बाद, इतनी जद्दोजहद के बाद पूरी इस टीम ने, हम उसको नकारते हैं, उससे एग्री नहीं करते। ये बड़ी एक अजीब सी बात है। बरसों से ये सब चला आ रहा है और सब कुछ ठीक था। बड़ा अफसोस होता है ये कहते हुए, जो आपने भी कहा, मैं आपकी बात को कह रहा हूँ कि आपने बार बार कहा कि इलेक्शन के वक्त में ये सिर्फ पॉलिटिकल मुद्दे हैं, just to polarise the vote, इसके अलावा और कुछ नहीं है। अपनी अपनी सोच को सही करना चाहिए।
मतलब आप कह रहे हैं बीजेपी संजीदा नहीं है, सिर्फ ये शगुफा छोड़ रही है, यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना वो भी नहीं चाहते हैं।
मैं अपने भाई की बात को बिल्कुल बढ़ावा देता हूँ। अभी कह रहे थे कि भाई ये बातें छोड़ो, ये हिंदू मुस्लिम की बातें छोड़ो। अभी अभी भगवत साहब ने सिर्फ एक बात बता दूं, अभी अभी भगवत साहब ने कहा कि आपने सुनाया भी हमें कि हम सारे हिंदुओं को वापस लेके आएंगे, घर वापसी करेंगे, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप एक बात बोल के खामोश मत होइए, जैसे अभी हमारा पैनल भी एक बात बोल के खामोश हो रहा है। आप दोनों बातें बोलिए। आप ये भी कहिए कि हम हिंदुओं को वापस लेके आएंगे, ये भी कहिए कि हम मुसलमानों को मुसलमानों को वापस करेंगे जो हिंदू हो गए, हम वसीम रिजवी को वापस करेंगे, हिंदू धर्म में नहीं आने देंगे। आप ये भी कहिए, सब बातें कहिए। आप एक बात कह के क्यों छोड़ देते हैं? घर वापसी सिर्फ हिंदुओं की होगी, मुसलमानों की नहीं होगी।
चलिए, ठीक, ठीक,
देखिए यही बेहतर है। और सबसे अच्छी बात यह है जो हमारे पैनलिस्ट भाई अभी बोल रहे थे कि हिंदू मुस्लिम की बात करना छोड़ो यार, आप मुल्क की बात करो ना, मुल्क की तरक्की की बात करो, इसके कानून को मानो, इसके कॉन्स्टिट्यूशन को मानो, इसके आईन में क्या मौजूद नहीं है।
नहीं नहीं, एक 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 बात सुनिए, ठीक है, हिंदू मुस्लिम की बात नहीं, हम तो कह रहे हैं कि देश का हर नागरिक अगर बराबरी का हक पाए, महिलाओं के साथ जो जेंडर बायस हो रहा है जिसके खिलाफ हमारा संविधान जो है उसकी मूलभूत जो आत्मा है उससे भी छेड़छाड़ हो रही है, अगर महिला और पुरुष के अंदर भेदभाव।
सिर्फ सिर्फ पॉलिटिक्स को लेकर सिर्फ वोट का पोलराइजेशन हो जाए, हम चाहे मुल्क की ऐसी तैसी हो जाए।